Hello friends, this is Dharmendra and welcome to DVN family. Well, आगे बढ़ते हैं बच्चों, डेली डोज 5 में हम पहुंच गए हैं। अब तक हमने डेली डोज सीरीज के 4 वीडियोस कंप्लीट कर चुके हैं। आज पांचवा वीडियो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बच्चों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, in bacterial cell many ribosomes may associated with a single mRNA to form many copies of polypeptide simultaneously which is known as. बच्चों इसको आप अच्छे से ध्यान रखिएगा, जब भी कोई एक सिंगल एमआरएनए पे, एक सिंगल एमआरएनए पे बहुत सारे राइबोसोम्स अटैच हो जाए बच्चों ध्यान रखना अच्छे से, इसी को कहते हैं हम पॉलीसोम। क्या कहते हैं बच्चों? पॉलीसोम, या फिर इसको हम पॉलीराइबोसोम भी कहते हैं। तो ध्यान रखना बच्चों, हम पॉलीसोम भी कहते हैं, पॉलीराइबोसोम भी कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, which of the following is inclusion bodies found in prokaryotes? बच्चों इंक्लूजन की बॉडीज की बात करते हैं, ध्यान रखना ये वर्ड जो आया है इंक्लूजन बॉडी, ये एनसीईआरटी में एज इट इज दिया है बच्चों। इंक्लूजन बॉडीज का मतलब होता है रिजर्व फूड मटेरियल्स। कुछ रिजर्व फूड मटेरियल्स होते हैं बच्चों, एनसीईआरटी में एज इट इज गिवन, मैं आपको बता देता हूँ। रिजर्व मटेरियल, अगर हम इन रिजर्व मटेरियल्स की बात करें बच्चों, तो रिजर्व मटेरियल में दिया हुआ है बच्चों phosphate granules, phosphate, phosphate granules है बच्चों, ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स आते हैं बच्चों। तीसरा इसमें आता है बच्चों साइनोफाइशियन। एक और आता है, आप इसमें ऐड कर सकते हो बच्चों, चार होते हैं गैस वैक्यूल, गैस वैक्यूल भी आते हैं रिजर्व फूड मटेरियल्स में। अब इसमें प्रोकैरियोट्स में क्या मिलेगा, देखो पहला ऑप्शन देखो बच्चों, इसमें लिखा है cyanophycean granules, cyanophycean granules, gas vacuole, yes ये करेक्ट ऑप्शन है बच्चों। ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स, मीसोसोम्स, ये बच्चों गलत है, तो ये वाला ऑप्शन तो होगा नहीं। पॉलीसोम और फ्लैजेला ये भी नहीं होगा, सैप वैक्यूल भी नहीं होगा, तो करेक्ट ऑप्शन होगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A. Next question पे आते हैं बच्चों, animal cell contains another non membrane bound organelle called which helps in cell division. बच्चों यहाँ पे, यहाँ पे वर्ड आया है सेल डिवीजन, ध्यान रखना सेल डिवीजन में जो हेल्प करता है दैट इज सेंट्रोजोम या फिर सेंट्रियोल। सेंट्रियोल या सेंट्रोसोम जो होता है बच्चों, ये सेल डिवीजन में हेल्प करता है। और हमें ये भी पता होना चाहिए बच्चों, सेंट्रोसोम सेंट्रोजोम और राइबोसोम, ये दोनों बच्चों राइबोसोम, ये दोनों के दोनों मेम्ब्रेन मेम्ब्रेन लेस होते हैं। यहाँ पे लिखा है बच्चों नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल, और नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल को हम कहते हैं सेंट्रोजोम, जो कि हेल्प करता है सेल डिवीजन में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों option A, right. Next question पे आते हैं, ध्यान से समझिए बच्चों, which one of the following present in plant cell cells not in animal cells. इसमें से पूछा है बच्चों ऐसा कौन सा चीज है जो प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है और एनिमल सेल में एब्सेंट होता है। एक एक करके देखेंगे। अगर हम बच्चों सैप वैक्यूल की बात करें, सैप वैक्यूल की बात करें, देखो ये रहा सैप वैक्यूल, ये रहा प्लास्टिड्स और ये रहा सेल वॉल, ये रहा प्लास्टिड, ये रहा सेल वॉल। आगे बच्चों लिखा है सेल मेम्ब्रेन, चलो हम सेल मेम्ब्रेन को भी ले लेते हैं, प्लास्टिड सेंट्रियोल को भी ले लेते हैं बच्चों, सेल वॉल ऑलरेडी हम ले चुके हैं, प्लास्टिड हम ले चुके हैं, राइबोसोम्स को भी ले लेते हैं बच्चों, सेल मेम्ब्रेन, सभी चीजें आ गई। अगर हम इसमें राइबोसोम्स की बात करें बच्चों, ध्यान से समझ लो, राइबोसोम्स प्लांट्स में भी होते हैं, एनिमल्स में भी होते हैं, राइट। सेंट्रियोल की बात करते हैं, ध्यान रखना, राइट, सेंट्रियोल, सेंट्रियोल बच्चों सिर्फ और सिर्फ एनिमल सेल में प्रेजेंट होता है, प्लांट सेल में ऑलमोस्ट एब्सेंट होता है, राइट। सेल मेम्ब्रेन की बात करते हैं बच्चों, यस, सेल मेम्ब्रेन जो होती है प्लांट्स में भी होती है और एनिमल्स में भी होती है। तो इसमें पूछा ये है which one of the following present in plant cell and absent in animal cell. तो बच्चों ये तीनों, ये जो ऑप्शन आ रहे हैं आपको sap vacuole, sap vacuole, plastid and, uh, cell wall, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए। ये तीनों ऑप्शन गलत हो जाएंगे, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन वन। ये चौथा क्वेश्चन था बच्चों। लास्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं आज के सीरीज का। सेलेक्ट द मिसमैच, इसमें कौन सा मिसमैच है हमें वो सिलेक्ट करना है। ध्यान से समझिए बच्चों, सैप वैक्यूल जो होता है वो प्लांट सेल मिलता है, अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा, ये मिसमैच नहीं है, सही है बच्चों। सेंट्रियोल एनिमल में मिलता है, ये भी अभी उसी, उसी क्वेश्चन में पढ़ा हमने बच्चों। डायटम्स जो होते हैं वो यूकैरियोट्स होते हैं, ये भी सही है, मतलब ये तीनों ऑप्शन सही है, तो हमें पता चल गया कि ये मिसमैच है, यानी आंसर हमारा डी हो जाएगा। बट मिसमैच क्या है बच्चों, मिथेनोजेंस यूकैरियोट्स, मिथेनोजेंस यूकैरियोट्स होते हैं भैया, मिथेनोजेंस जो होते हैं ये होते हैं आर्की बैक्टीरिया, मिथेनोजेंस होते हैं आर्की बैक्टीरिया, और आर्की बैक्टीरिया बच्चों, अ, आते हैं मोनेरा के अंदर, यानी कि ये क्या है, प्रोकैरियोट्स हैं बच्चों, ये यूकैरियोट्स नहीं है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आंसर डी, इसका आंसर हो जाएगा बच्चों डी, राइट। तो I hope बच्चों ये जो, अ, पांच क्वेश्चन है आपको मजा आया होगा और समझ में भी आया होगा। बट फिर भी अगर आपको कोई डाउट है, कुछ नहीं समझ में आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक पढ़ते रहिए बच्चों, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।